पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला के मर्डर को करीब एक साल होने वाला है, लेकिन अभी तक भी सभी आरोपियों तक पुलिस नहीं पहुंच सकी है। बता दें, पुलिस अभी भी मुख्य आरोपियों की तलाश में जुटी है। इसी बीच मर्डर केस का एक मुख्य आरोपी अमेरिका में एक पार्टी में डांस करते हुए दिखाई दिया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बताया गया है कि वह पंजाबी सिंगर करण औजला और शैरी मान के शो में शामिल हुआ था। दरअसल वायरल वीडियो में सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड का मास्टरमाइंड और इंडिया का टॉप मोस्ट वांटेड डांस करते हुए देखा जा सकता है। इसका नाम अनमोल बिश्नोई है, जो कि गैंगस्टर lawrence bishnoi का भाई है और मूसेवाला मर्डर केस में आरोपी है। ये वीडियो अमेरिका का बताया जा रहा है। सिद्धू की हत्या के बाद आरोपी दिल्ली से फर्जी पासपोर्ट बनवाकर भारत से फरार हुआ था। यहाँ चौंकाने वाली बात तो ये है कि कुछ महीनों पहले कीनिया में अनमोल के डिटेन होने की खबर आई थी, जिस पर विदेश मंत्रालय ने भी प्रतिक्रिया दी थी। अब इस बीच अनमोल अमेरिका के लॉस एंजलिस की पार्टी में पंजाबी सिंगर करण औजला और शैरी मान के साथ डांस करता हुआ दिखा दे रहा है। इससे पहले कि हम आपको पूरा मामला बताएं, जरा ये वीडियो देखिए। बता दें कि सिंगर करण औजला पर भी सिद्धू मूसेवाला मर्डर केस को लेकर आरोप लगाए गए थे। हालांकि कोई सबूत नहीं मिला था, तब करण के lawrence bishnoi से करीबी होने की बात सामने आई थी, जिसका करण ने खंडन किया था। अब करण औजला lawrence bishnoi के भाई के साथ पार्टी में देखा जा रहा है। माना जा रहा है कि इसी वीडियो के सामने आने के बाद करण औजला एजेंसियों के रडार पर आ चुका है। वहीं वायरल वीडियो होने के बाद सिंगर करण औजला की भी सफाई आई है, जिसमें उन्होंने कहा, वैसे तो इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन इतने सारे पोस्ट और मैसेज को देखने के बाद रविवार को बेकर्सफील्ड सीए में एक कार्यक्रम के बारे में स्पष्ट करना चाहता हूं। एक कलाकार के रूप में मुझे और शैरी मान भाई को हमारे कॉमन फ्रेंड के अनुरोध पर एक रिसेप्शन शो में परफॉर्म करने के लिए बुक किया गया था। एक कलाकार के रूप में हमें इस बात की जानकारी नहीं होती है कि इस शो में कौन शामिल हो रहा है या उन्हें आमंत्रित किया जा रहा है, इसलिए मैं शादी के कई शो करना पसंद नहीं करता। मेरे ध्यान में लाया गया है कि एक संदिग्ध व्यक्ति मेरे और शैरी मान भाई के परफॉर्मेंस के वीडियो में दिखाई दिया है। उन्होंने कहा, जब तक मैंने इस पोस्ट और मैसेज को नहीं देखा तब तक मुझे नहीं पता था कि वह कौन है। एक कलाकार के रूप में मैं अपने परफॉर्मेंस पर ध्यान केंद्रित करता हूं।
और फिर शो से निकल जाता हूं। मैं हर व्यक्ति को नोटिस नहीं करता क्योंकि आसपास बहुत सारे लोग होते हैं। कृपया एक निरम अनुरोध के रूप में मुझे इन चीज़ों में शामिल ना करें। एक कलाकार के रूप में हम पहले से ही कई चीज़ों से गुजर चुके हैं। वहीं आपको बता दें, 29 मई 2022 को सिद्धू मूसेवाला की हत्या कर दी गई थी। उन्हें सरेआम गोलियों से भूना गया था, जिस वजह से उन्होंने मौके पर ही दम तोड़ दिया था। उनकी हत्या का मास्टरमाइंड goldy brar को बताया गया। उसी ने lawrence bishnoi के साथ मिलकर मूसेवाला की हत्या की पूरी प्लानिंग की और फिर अपने शूटरों के जरिए हत्या को अंजाम दिया। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।